तो दोस्तों IPL 2023 के प्लेऑफ में क्वालिफाई करने की राहें सभी टीमों के लिए और भी कठिन होती चली जा रही है। जहां अब तक सभी टीमों ने आठ से नौ मैच खेल लिया है तो वहीं कुछ टीमें ऐसी हैं जो प्लेऑफ से बाहर हो चुकी हैं, तो वहीं कुछ टीमें हैं जिनके प्लेऑफ में जाने के चांसेस तो पूरी तरह से कंफर्म हो चुके हैं। तो ऐसे में सभी दसों टीमों के प्लेऑफ में जाने के क्या रास्ते हैं, किस टीम को कितने मैच और जीतने होंगे, प्लेऑफ में जाने का पूरा सिनेरियो क्या है, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं उस टीम की जिनका प्लेऑफ में क्वालिफाई करना लगभग कंफर्म हो चुका है, जो कि है गुजरात टाइटन। गुजरात टाइटन ने आठ मैचों में बारह अंक हासिल कर लिए। अभी इस टीम को चार अंक और चाहिए और इस टीम को छह मैच और खेलें और इन छह मैचों में से कम से कम दो मैच और जीतने होंगे, तब इस टीम के पास सोलह अंक हो जाएंगे और सोलह अंकों के साथ ये टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर लेगी। अगर ये टीम तीन या फिर चार मैच और जीतती है तो ऑफिशियली प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के साथ साथ पॉइंट्स टेबल में पहले या फिर दूसरे नंबर पर फिनिश कर सकती है। बात करते हैं उन टीमों की जो प्लेऑफ की रेस में सबसे आगे चल रही हैं, जिनमें पहली जो टीम है राजस्थान रॉयल्स। राजस्थान रॉयल्स के नौ मैचों में दस अंक हैं। अभी इस टीम को कम से कम तीन मैच और जीतने होंगे पांच मैचों में से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। Lucknow super giant, Lucknow super giant को कल के मैच में रॉयल चैलेंजर बेंगलोर से हारने के बाद भी इस टीम के नौ मैचों में दस अंक हैं। अभी इस टीम को भी तीन मैच कम से कम और जीतने होंगे पांच मैचों में से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं Royal Challengers Bangalore, Royal Challengers Bangalore के कल के मैच में जीतने के बाद इस टीम के नौ मैचों में दस अंक हो चुके हैं। अभी इस टीम को तीन मैच कम से कम और जीतने होंगे पांच मैचों में से प्लेऑफ में जगह पक्की करने के लिए। इस टीम को थोड़ा नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा। चेन्नई सुपर किंग के भी नौ मैचों में दस अंक हैं। अभी इस टीम को भी कम से कम तीन मैच और जीतने होंगे पांच मैचों में से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं पंजाब किंग के भी नौ मैचों में दस अंक है। अभी इस टीम को भी तीन मैच कम से कम और जीतने होंगे पांच मैचों में से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो Rajasthan Royals, Lucknow super giant, Chennai super king का नेट रन रेट जहां प्लस में है, तो वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और पंजाब किंग का नेट रन रेट माइनस में है। तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और पंजाब किंग को जीत के साथ साथ अपने नेट रन रेट पे भी ध्यान देना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। और अब बात करते हैं मुंबई इंडियंस की, तो मुंबई इंडियंस की प्लेऑफ में जाने की राहें अभी भी कायम है, जहां इस टीम ने आठ मैचों में आठ अंक हासिल किए। तो अभी इस टीम को कम से कम चार मैच और जीतने होंगे छह मैचों में से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। और मैच जीतने के साथ साथ अपने नेट रन रेट पे भी थोड़ा ध्यान देना होगा अगर इस टीम को प्लेऑफ में टिकट पाना है तो। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद सनराइजर्स हैदराबाद के आठ मैचों में छह अंक हैं। अभी इस टीम को कम से कम पांच मैच और जीतने होंगे छह मैचों में से। साथ में अपना नेट रन रेट भी थोड़ा बेहतरीन करना होगा अगर इस टीम को प्लेऑफ में जगह पक्की करना है तो। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल के चांसेस बेहद कम है प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के, जहां कोलकाता नाइट राइडर्स के नौ मैचों में छह अंक हैं। तो अभी इस टीम को कम से कम पांच मैच और जीतने होंगे पूरे पांच मैचों में से। अगर पांच मैच पूरी ये टीम जीतती है तो इस टीम के प्लेऑफ में जाने के चांसेस थोड़े बढ़ जाएंगे। वहीं दिल्ली कैपिटल की बात करें तो दिल्ली कैपिटल के आठ मैचों में मात्र चार ही अंक हैं। अभी इस टीम को कम से कम छह मैच और जीतने होंगे पूरे छह मैचों में से। अगर ये आने वाले सभी मैच जीतती है तो ये टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर सकती है, वरना अगर कोलकाता नाइट और दिल्ली कैपिटल ये दोनों ही टीमों को आने वाले एक भी मैच में और अगर हार मिलती है तो ये दोनों ही टीमें प्लेऑफ से बाहर हो सकती हैं। तो दोस्तों इन दसों टीमों में से आपकी फेवरेट टीम कौन सी और आपको क्या लगता है Royal Challengers Bangalore, Punjab King और मुंबई इंडियंस में से कौन सी वो एक टीम रहेगी जो सबसे पहले प्लेऑफ में Qualify Kar payegi? कमेंट करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.